subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम दांतों तथा मसूड़ों में होने वाले बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए dentist doctor द्वारा जो ट्रीटमेंट दिया जाता है उसके बारे में पूरी डिटेल जानेंगे। क्या क्या दवाइयाँ दी जाती है, किन दवाइयों को कितने समय तक लेना होता है, कितने दिनों का ट्रीटमेंट दिया जाता है और साथ ही यदि किसी व्यक्ति को साइड इफेक्ट होते हैं तो क्या क्या हो सकते हैं, ये बातें और इसके अलावा के अन्य महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो को अंत तक देखें। साथ ही मेरी एक शिकायत है दोस्तों उन सभी सत्तर परसेंट लोगों से जो जो मेरा वीडियो रेगुलर देखते हैं लेकिन चैनल को subscribe नहीं करते। दोस्तों चैनल को subscribe करें, साथ ही बेल आइकन को दबाएं, ऑल पे क्लिक करें, जिससे कि सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले और मेरे सभी वीडियो आप देख सकें। मैं हूं आपको होस्ट mohit dadhich और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। जब भी किसी व्यक्ति के दांतों में तथा मसूड़ों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है तो उस समय मसूड़ों में सूजन आना, दर्द होना, खून आना और दांतों की जड़ों में कई बार दर्द होना शुरू हो जाता है और कई बार दांत हिलने भी लग जाते हैं। अगर इस समस्या को समय रहते ठीक नहीं किया जाए तो बड़ी समस्या हो सकती है, जैसे दांतों को निकालना या मुंह का कैंसर भी होना। तो इसलिए जब भी हम इस बीमारी के इलाज के लिए dentist doctor के पास जाते हैं तो वह dentist doctor एक प्रॉपर किट बना के इसका ट्रीटमेंट करते हैं, जिसमें कुछ एंटीबायोटिक दवाइयाँ होती है, कुछ पेन किलर्स medicine होती है, कुछ सपोर्टिव medicine होती है। वह क्या होती है उन्हें हम जान लेते हैं। सबसे पहले जो एंटीबायोटिक दवाइयाँ दी जाती है उसमें एमोक्सिसिलिन तथा क्लेवुलैनिक एसिड 625 मिलीग्राम की टेबलेट होती है, जिसे आप मोक्सीकाइंड सीवी 625 मिलीग्राम से तथा क्लेवेम 625 मिलीग्राम टेबलेट के नाम से मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं। या इसके अलावा दूसरी एंटीबायोटिक दी जाइए वो होती है ऑफ्लोक्सासिन तथा ओर्निडाजोल कॉम्बिनेशन की टेबलेट, जिसे ओ टू नाम से या जेनफ्लॉक्स ओजेड के नाम से आप खरीद सकते हैं। इन दोनों में से कोई भी एक एंटीबायोटिक दी जाएगी। और जब एमोक्सिसिलिन तथा क्लेवुलैनिक एसिड कॉम्बिनेशन की टेबलेट दी जाती है तो उसके साथ में मेट्रोनिडाजोल 400 मिलीग्राम की टेबलेट देंगे, जिसे आप फ्लाजाइल के नाम से मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं। यह दोनों एंटीबायोटिक के रूप में। अब अगली जो दवा दी जाती है वो होती है पेन किलर या सूजन को कम करने के लिए। इसमें doctor diclofenac paracetamol combination या आइबुप्रोफेन पैरासीटामोल कॉम्बिनेशन या एसिक्लोफिनेक पैरासीटामोल कॉम्बिनेशन या निमेसुलाइड पैरासीटामोल कॉम्बिनेशन, इन चारों में से कोई भी एक दर्द निवारक गोली दे सकते हैं। ज़्यादातर जो दवा दी जाती है वो एसिक्लोफिनेक तथा पैरासीटामोल कॉम्बिनेशन दी जाती है, क्योंकि गैस्ट्रिक इरिटेशन कम करती है और इसे आप जीरो डोल पी के नाम से खरीद सकते हैं। और सूजन कम करने के लिए इसके साथ सेरेसियोपेप्टिडेज कॉम्बिनेशन भी दिया जा सकता है।
यह जो दवाइयाँ थी ये प्रमुख दवाइयाँ हैं। इसके साथ जो सपोर्टिव medicine दी जाती है उसमें ओमेप्राजोल, पेंटाप्राजोल दोनों में से कोई भी एक दवा दी जाएगी। और इसका देने का जो कारण है वह रहता है जब भी आप एमोक्सिसिलिन कॉम्बिनेशन की टेबलेट तथा जो पेन किलर लेते हैं तो उससे पेट में गैस्ट्रिक इरिटेशन हो सकता है, गैस बन सकती है, उसको बचाने के लिए यह दवा दी जाती है। इसके अलावा जो अगली टेबलेट होती है वो होती है बी कॉम्प्लेक्स या मल्टीविटामिन टेबलेट। इसे दिया जाता है एमोक्सिसिलिन के जो, जो साइड इफेक्ट है जिसमें व्यक्ति को दस्त लगना शुरू हो जाता है उसको रोकने के लिए यह प्रमुख टेबलेट होती है। इसके अलावा मुंह में जो सू-, सूजन है, जो दर्द है, इन्फेक्शन को कम करने के लिए डॉक्टर द्वारा क्लोरहेक्सिडिन माउथ वॉश दिया जाता है, जिससे व्यक्ति को कुल्ला करना होता है। और last but not the least, यदि किसी व्यक्ति को दांत में सेंसिटिविटी है तो उस समय एंटी सेंसिटिविटी पेस्ट दिए जाते हैं। ज़्यादातर आपको मार्केट में सेंसोडाइन नाम से, विंटेज नाम से मिल जाएंगे। हालांकि इन दोनों के कॉम्बिनेशन अलग है, लेकिन दोनों ही सेंसिटिविटी को खत्म करने के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं। ये इस प्रकार का किट पाँच से सात दवाइयों का दिया जाता है जो पेशेंट की नीड के अकॉर्डिंग डॉक्टर देते हैं। अब कौन सी दवा को कितनी मात्रा में देनी होती है और कितने दिनों का ट्रीटमेंट होता है उसको हम जान लेते हैं। शुरुआती जो एंटीबायोटिक हमने बात की थी एमोक्सिसिलिन तथा क्लेवनिक 625 मिलीग्राम टेबलेट तथा मेट्रोनिडाजोल टेबलेट, इन दोनों टेबलेट को सामान्यतः दिन में दो बार दिया जाता है यदि व्यक्ति को नॉर्मल सा इन्फेक्शन है, और ज़्यादा सीवियर इन्फेक्शन है तो उस समय दिन में तीन बार लेने की सलाह दी जाती है। पेन किलर जो टेबलेट है सुबह शाम देने पे काफ़ी अच्छा असर हो जाता है, और यदि इन पेन किलर को लेने के बाद में पेशेंट को अच्छा फ़ायदा नहीं होता तो एक और पेन किलर डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है जो dentist की फेवरेट पेन किलर है, वो है कीटोरोल एक टेबलेट, जिसे कीटोरोल डीटी के नाम से आप खरीद सकते हैं। जब ज़्यादा दर्द हो एक टेबलेट इसे लिया जा सकता है। नेक्स्ट टेबलेट है ओमेप्राजोल या पेंटाप्राजोल या रेनिटिडिन, कोई भी गैस को ठीक करने वाली दवा, उसे हमेशा एक टेबलेट सुबह खाने के पहले लेने की सलाह दी जाती है। जो बी कॉम्प्लेक्स टेबलेट है इसे दिन में एक खाने के बाद में लेने की सलाह दी जाती है। इन सभी टेबलेट का जो ट्रीटमेंट है पाँच दिन पेशेंट को दिया जाता है। पाँच दिन में ज़्यादातर पेशेंट को अच्छा फ़ायदा मिल जाता है, और यदि किसी पेशेंट को पाँच दिन में फ़ायदा नहीं मिला है तो उसे सात दिन के लिए, दस दिन के लिए भी दिया जा सकता है। और जो क्लोरहेक्सिडिन माउथ वॉश है इसे जब पेशेंट को दिया जाता है तो उस समय उसे पाँच एम एल या दस एम एल क्लोरहेक्सिडिन गार्गल को आधे कप पानी में, जो लगभग तीस एम एल पानी में मिला के दिन में दो या तीन बार कुल्ला करने के लिए कहा जाता है। और जो सेंसोडाइन या विंटेज नाम के पेस्ट है इसे रेगुलर सुबह शाम दो ब्रश की सहायता से या अंगुली की सहायता से करने की सलाह दी जाती है। इस समय एक बात ध्यान रखें, इन पेस्ट का प्रयोग रेगुलर तीन महीने से ज़्यादा नहीं करें। अगर करना हो तो बीच में थोड़े दिनों के लिए छोड़ के उसके बाद में करें, क्योंकि यह जो पेस्ट है हालांकि हाइपर सेंसिटिविटी को ठीक करते हैं लेकिन इसके साथ एनिमल को भी ये डिस्ट्रॉय करते हैं। अब जान लेते हैं दोस्तों, यदि किसी व्यक्ति को इसके दवाओं के साइड इफेक्ट होते हैं तो क्या हो सकते हैं। जो ज़्यादातर साइड इफेक्ट प्रैक्टिकली देखे गए उनको मैं बता देता हूँ। सबसे पहले डायरिया दस्त लग सकती है किसी व्यक्ति को, इसके अलावा नोजिया या वोमिटिंग, उल्टी मतली जैसा हो सकता है, पेट में दर्द होना, पेट में मरोड़ चलना सामान्य है, पेट में गैस बन सकती है, हार्ट बर्न हो सकता है, मतलब आहार नाल में जलन हो सकती है, मुंह में छाले हो सकते हैं और किसी किसी व्यक्ति में स्किन एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है। हालांकि यह जो साइड इफेक्ट्स है ज़्यादा दिनों तक नहीं दिखते, लेकिन यदि फिर आपको इस साइड इफेक्ट कंटिन्यू हो ही जा रहे हैं तो अपने डॉक्टर से मिले, जैसे कि कोई पर्टिकुलर जो दवा उसको कम किया जाएगा या कोई एडिशनल medicine दी जाएगी, जैसे कि ओमेप्राजोल बी कॉम्प्लेक्स मैंने बताई थी, ये देके इन साइड इफेक्ट को काफ़ी हद तक कम किया जाता है। तो इस तरह से डॉक्टर द्वारा ये ट्रीटमेंट किया जाता है। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं खत्म करता हूँ। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।